हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग सीटेट एग्जाम का एनालिसिस करेंगे, जिसमें हम लोग 18 जनवरी की पहली शिफ्ट के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि आज का डिफिकल्टी लेवल कैसा था, ईवीएस में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे, सीडीपी में किस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए थे, मैथ्स के क्वेश्चन का लेवल्स क्या था। तो सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं कि कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे आज की शिफ्ट में। पहला क्वेश्चन है आपसे जो पूछा गया था कि बाघ से संबंधित था, शेर से संबंधित था, कि शेर की दहाड़ पाँच किलोमीटर दूर तक जाती है, तो कई कथन दिए थे, तो ये जो एक कथन था ये गलत था। तो शेर की दहाड़ कितने किलोमीटर तक जाती है? आठ किलोमीटर तक जाती है। इसमें यह कथन गलत था, तीन कथन और थे वो सही दिए थे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस कथन से पूछे गए थे आपसे उस शेर के बारे में। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था ईवीएस में, किस पक्षी को रात में काला और सफेद दिखाई देता है? तो देखिए कौन सा पक्षी है, उल्लू है, जिसे रात में काला और सफेद दिखाई देता है। अगला प्रश्न ईवीएस का जो आपसे पूछा गया था वो था कि भारत किसके विपरीत दिशा में स्थित है। तो देखिए ऑप्शन में अर्जेंटीना बच्चे बता रहे थे, तो इसका करेक्ट आंसर अर्जेंटीना हो जाएगा, जो भारत के विपरीत देश में विपरीत दिशा में स्थित है। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे देखिए पूछे जा रहे हैं। एक नेपाल बॉर्डर से भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आपके बने जा रहे हैं। अगला प्रश्न जो पूछा गया था, लेह और मनाली में घर कैसे बने होते हैं, ये प्रश्न कुछ ऐसा आया था। तो देखिए कैसे बने होते हैं, लकड़ी और पत्थर से मिलकर बने होते हैं। ऐसा ही प्रश्न आपको पिछले वर्ष भी सीटेट में देखने को मिला था। तो यहाँ पर लेह और मनाली के घर कैसे बने होते हैं, इससे संबंधित प्रश्न पूछा गया था। तो ये घर पत्थर से बने होते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था कि बचेंद्री पाल, थोड़ा डीप में पूछा गया था, बच्चे बता रहे थे कि कहाँ से संबंधित है। तो ये देखिए उत्तर काशी में पैदा हुई थी, उत्तर काशी जिले में, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। तो बचेंद्री पाल कौन थी, ये पर्वत सबसे पहले चढ़ी थी पर्वत पर। तो ये प्रश्न आपसे कुछ ऐसा पूछा गया था। एक आपसे नेपाल बॉर्डर से पूछा गया था, जैसे कि मैंने आपसे बताया था। अब सीडीपी की बात करेंगे तो सीबी सीडीपी में और अभी ईवीएस की अगर बात करें तो ईवीएस में सब बच्चे बता रहे थे कि जंतु से, पौधों से, पक्षियों से प्रश्न कम पूछे जा रहे हैं। तो थोड़ा सा पैटर्न चेंज हुआ है। आज का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा मॉडरेट लेवल का था। इससे पहले शिफ्ट टू का पेपर थोड़ा सा ईजी था, इस बार आज का पेपर थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का कहा जा सकता है। अब हम लोग चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉगी की बात करेंगे, सीडीपी की। तो देखिए कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, मोहिल बर्ग से क्वेश्चन आज पूछा गया था, जो कि मॉरल डेवलपमेंट से रिलेटेड था, क्वेश्चन यहाँ से बना था। अगला वोगोत्सी से क्वेश्चन पूछा गया था, सी फोल्डिंग से क्वेश्चन था, बच्चे बता रहे थे। अगला जीन पीगेट से क्वेश्चन पूछा गया था, एडेप्टेशन से था।
तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो आपके सीडीपी से पूछे गए थे। अगला जो आपसे पूछा गया था सीडीपी में टॉपिक था early childhood care and education से क्वेश्चन पूछा गया था। चार से पांच क्वेश्चंस बच्चे बता रहे थे कि पूछा गया था। तो ऐसे टाइप्स के क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछे जा रहे हैं आपसे। अगला डिसेबिलिटी से पूछा गया था, क्वेश्चंस लगातार डिसेबिलिटी से पूछे जा रहे हैं। जैसे डाइकैलकुलेशिया पूछा गया था, तो ये भी मैथ का एक डिसऑर्डर है। मैथ्स का एक क्वेश्चन जो हमें मिला था, देखिए ये क्वेश्चन जो बच्चे बता रहे थे पूछा गया था कि difference of largest five digit number and smallest four digit number, यानी कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या का अंतर और पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या का और चार अंक की सबसे छोटी संख्या का अंतर आपसे पूछा गया था। तो ये बहुत ही सरल सा प्रश्न है, इसको आपको करना होगा। तो आप जो है बता सकते हैं कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है। तो पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपकी हो जाएगी नौ, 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 नौ और नौ हो जाएगी। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कितनी हो जाएगी? ये आपकी चार अंकों की सबसे छोटी संख्या हो जाएगी एक हज़ार। अब आपको इसका अंतर बताना है, ये तो सबसे सरल प्रश्न है जो आपसे पूछा गया था। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा जो आपसे आज की शिफ्ट में पूछा गया था ये क्वेश्चन। तो काफी सरल सा प्रश्न था, बाकी ईवीएस का लेवल कह सकते हैं थोड़ा सा अप था, बाकी चीजें नॉर्मल थी। आप लोग इजीली कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो इजीली कर सकते हैं। तो ये था कुछ आज की पेपर का एनालिसिस। अगर आपको एनालिसिस अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, आपको रोज ही इस प्रकार की एनालिसिस मिल जाएगी। जय हिंद दोस्तों, जिनका अगले शिफ्ट में पेपर है उनको बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।